हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार आप लोगों के लिए LDC exam, CET exam, छात्रावास अधीक्षक एग्जाम के लिए science और मैथमेटिक्स की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और आप सभी लोग जो है लगातार हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी लोगों की बदौलत ये जो राजस्थान एकेडमी का परिवार है वो बहुत ही तेजी से गति कर रहा है। तीस हजार तीन सौ से ज्यादा विद्यार्थी आज हमारे साथ में जुड़े हुए हैं, उसके लिए मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और इसी तरह से अपना ये प्यार बनाए रखिएगा। और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में व्यस्त होंगे। और हम लोग बात कर रहे थे विज्ञान विषय के अंतर्गत आनुवांशिकी के बारे में। हमने इससे पहले के सभी टॉपिक, वो फिर चाहे केमिस्ट्री के हो, फिजिक्स के हो, स्पेस टेक्नोलॉजी हो या रक्त, रोगाणु और आपके जंतु और पादपों के आर्थिक महत्व, इन सभी को अपन पढ़ चुके हैं और आप सभी लोगों ने इनके नोट्स बना लिए होंगे। अब हम बात कर रहे हैं अपने जेनेटिक्स के अंदर जो आनुवांशिकी से संबंधित सामान्य शब्दावलियां हैं उनके बारे में। आज की क्लास नंबर है अपनी 85। इससे पहले की सभी क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है और उसी प्लेलिस्ट के अंदर जब आप जाएंगे तो आप लोगों को मैथमेटिक्स की भी क्लासेस मिल जाएगी। आप लोग उनको भी देख सकते हैं और पहली क्लास से अपने नोट्स बनाना शुरू कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे जीन प्रारूप यानी कि जीनोटाइप की, और जीनोटाइप को मैंने समझाया था कि किसी भी सजीव की जो आनुवांशिक रचना होती है उसको जो है जीन प्रारूप कहते हैं। और उसके अंदर एग्जाम्पल दिया था कि एक आपका कैपिटल टी कैपिटल टी होगा जो शुद्ध लंबा कहलाएगा, और एक कैपिटल टी स्मॉल टी होगा जो कि होगा तो लंबा, लेकिन वो कैसा लंबा कहलाएगा, अशुद्ध लंबा कहलाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों को? चलिए अब हम बात करते हैं अगली टर्मिनोलॉजी की। इससे पहले की सभी टर्मिनोलॉजी जो है एक बार मैं आपको दिखा दूं ताकि आप लोगों को याद आ जावे। तो आनुवांशिकी के बारे में बात कर रहे थे। सबसे पहले मैंने बात करी थी जीन के बारे में, तो वह कारक जो किसी एक लक्षण को नियंत्रित करता हो उसे हम जीन कहते हैं। और इस कारक को जो है ये तो कहा किसने था, जो ग्रेगर जॉन मेंडल ने, लेकिन इसी कारक को आगे जाकर के जीन जो है किसने बताया था, जॉनसन नामक वैज्ञानिक ने बताया था। इसके बाद में युग्म विकल्पी यानी एलील की बात करी थी, जिसमें कि किसी एक लक्षण को नियंत्रित करने वाले दो जो है आपके पास में क्या हो, विप्रयासी स्वरूपों को अपन क्या कहेंगे, युग्म विकल्पी कहते हैं। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि किसी एक ही लक्षण को बताने के लिए हमारे पास में दो अलग-अलग जो है अपने पास में क्या होंगे, जीन होंगे, एक लंबा एक छोटा, ठीक है, हाइट के लिए हो सकता है, रंग के लिए काला एक पीला, इस प्रकार से।
समयुग्मजी का मतलब है होमोजाइगस, जब किसी लक्षण को नियंत्रित करने वाले जो दो जीन है वो दोनों के दोनों कैसे हो, समान हो, तो हम उसे कहते हैं समयुग्मजी। और विषम युग्मजी का मतलब हो जाएगा जब दोनों युग्मजी जो है अलग अलग हो या आपके भिन्न भिन्न हो। इसके बाद बात करी थी फिनोटाइप यानी लक्षण प्रारूप की। तो किसी सजीव की जो बाह्य प्रतीति होती है, बाहर से जैसा दिखता है, उसके बाहर के जो लक्षण होते हैं उसे अपन कहते हैं लक्षण प्रारूप। और इसके बाद बात करी थी जीन प्रारूप की। और अब अपन बात करते हैं प्रभावी लक्षण, डोमिनेंट फैक्टर्स या डोमिनेंट कैरेक्टर्स, और अप्रभावी लक्षण यानी कि रेसेसिव कैरेक्टर। और डोमिनेंट फैक्टर के ऊपर बेस्ड अपने आगे एक नियम भी आने वाला है जिसको अपन अच्छे से समझेंगे। तो अब आप लोग हेडिंग डालेंगे अपनी कॉपी के अंदर नंबर सिक्स, टर्मिनोलॉजी है नंबर सिक्स पर प्रभावी लक्षण। कौन सी है? प्रभावी लक्षण। और प्रभावी लक्षण को आप इंग्लिश में कहेंगे डोमिनेंट, ये लिख लीजिएगा, आपके काम आने वाला है, डोमिनेंट कैरेक्टर, कैरेक्टर्स। ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं? डोमिनेंट कैरेक्टर यानी प्रभावी लक्षण, यानी ऐसा लक्षण जो प्रभावशाली होगा। तो बेसिकली प्रभावी लक्षण का मतलब होता है वे लक्षण जो एफ वन पीढ़ी के अंदर, एफ वन पीढ़ी का मतलब है पहली पीढ़ी, एफ वन एफ टू पीढ़ी, इन सभी के बारे में। थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है इसीलिए हो सकता है आज गणित की क्लास भी नहीं आए, ये बड़ी मुश्किल से मैं रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ। तो एफ वन पीढ़ी में जो है अपने आप को अभिव्यक्त कर पाते हैं, उन्हीं लक्षणों को अपन क्या कहते हैं, प्रभावी लक्षण कहते हैं। तो प्रभावी लक्षण जो है अपने आप को कौन सी पीढ़ी में रिप्रेजेंट करते हैं, एफ वन के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप लिखेंगे प्रभावी लक्षण के अंदर वह लक्षण या वे लक्षण, वह लक्षण जो, वह लक्षण जो एफ वन पीढ़ी में, एफ वन पीढ़ी, एफ वन पीढ़ी में अपने आप को, अपने आप को क्या करते हैं, अभिव्यक्त कर पाते हैं, अभिव्यक्त, अभिव्यक्त कर पाते हैं। तो वह लक्षण जो क्या करते हैं, एफ वन पीढ़ी में अपने आप को अभिव्यक्त कर पाते हैं, प्रभावी लक्षण कहलाता है। प्रभावी लक्षण कहलाता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो डोमिनेंट फैक्टर तो क्या हो जाएगा या डोमिनेंट कैरेक्टर क्या होगा जो अपने आप को एफ वन पीढ़ी के अंदर अभिव्यक्त कर सके। आप तो इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जो लक्षण प्रभावी होगा वही आपको दिखाई देगा। जैसे मान लीजिए कि आपके पास में जो है दो लक्षण थे, जैसे उदाहरण करके अपन लिखे हैं तो मान लीजिए आपके पास में दो लक्षण थे, एक था आपके लंबा, क्या था? लंबा, और एक था आपके पास में मान लीजिए बौना, ठीक है। और ये दोनों कैरेक्टर जब मिले, ये दोनों जब जीन मिले, तो इन दोनों में से मान लीजिए कि आने वाली जो पीढ़ी थी वो लंबी है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो फैक्टर है वो कौन सा डोमिनेंट है या कौन सा कैरेक्टर डोमिनेंट हुआ, तो लंबा वाला जो जीन है वो आपका डोमिनेंट कैरेक्टर हो गया, या जो लंबाई का पन है, जो लंबापन है उसके अंदर वो इसका डोमिनेंट कैरेक्टर हो जाएगा। क्लियर? तो ये है प्रभावी लक्षण, इसको लिख लीजिए। इसके बाद में अपन अप्रभावी लक्षण के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट देखिए, अब आ जाता है अप्रभावी लक्षण, रेसेसिव कैरेक्टर कहा जाता है। लिखेंगे नंबर सेवन पर अप्रभावी लक्षण, ठीक है, और इसे इंग्लिश में क्या कहेंगे तो रेसेसिव, एक मिनट, रेसेसिव कैरेक्टर, ठीक है। चलिए, अब रेसेसिव कैरेक्टर क्या होता है या अप्रभावी लक्षण क्या होता है, तो वह लक्षण जो एफ वन पीढ़ी में स्वयं को अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं, या ऐसे लक्षण जो अपने आप को एफ वन पीढ़ी के अंदर अभिव्यक्त नहीं कर पाते, अपने आप को शो नहीं कर पाते हैं, ऐसे लक्षण को अपन क्या कहेंगे, अप्रभावी लक्षण कहेंगे। सीधी सी बात है कि प्रभावी का विलोम शब्द क्या होगा, विपरीत शब्द क्या होगा, तो आपका अप्रभावी। अब प्रभावी का विलोम शब्द अगर अप्रभावी है तो विलोम का जो, जो मतलब ही क्या होता है, उल्टा। तो प्रभावी का मतलब है एफ वन पीढ़ी में अपने आप को व्यक्त करना, तो वैसे ही अप्रभावी का मतलब क्या हो जाएगा कि जो अपने आप को एफ वन पीढ़ी के अंदर अभिव्यक्त नहीं कर सके। क्लियर? तो लिखेंगे वह लक्षण जो, वह लक्षण जो एफ वन पीढ़ी में, वह लक्षण जो एफ वन पीढ़ी में अपने आप को, अपने आप को अभिव्यक्त, अभिव्यक्त नहीं कर पाता है, ठीक है, उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं, अप्रभावी लक्षण कहते हैं। क्लियर? तो अप्रभावी लक्षण भी आपके सामने हो चुका है। अब नेक्स्ट अपने पास में टर्मिनोलॉजी आ जाती है आपके कौन सी, तो अब क्या आ जाती है, एक संकर संकरण। क्या आ जाती है, एक संकर संकरण। अब एक संकर संकरण का मतलब क्या है, तो एक संकर संकरण का मतलब है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। क्या? मोनोहाइब्रिड क्रॉस। अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होता है ये समझने वाले हैं। तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस, अब मोनोहाइब्रिड क्रॉस या फिर एक संकर संकरण का मतलब क्या होता है, वह संकरण जिसमें एक लक्षण की वंशागति का अध्ययन किया जाता है। बेसिकली क्या किया जाता है इसमें, ऐसा संकरण है जिसके अंदर एक ही लक्षण को अपन पकड़ेंगे, पर्टिकुलर किसी एक लक्षण को पकड़ लेंगे, चाहे उसके रंग को पकड़ेंगे, चाहे उसके लंबाई को लेकर के, चाहे उसके शरीर के मोटापे को लेकर के, चाहे उसके शरीर के अंदर किसी रोग को, एक लक्षण को पकड़ेंगे, केवल और केवल एक कैरेक्टर को पकड़ेंगे और उसी कैरेक्टर की उसकी वंशागति जो है, यानी उसके वंश के आधार पर तीन चार पीढ़ियों के उसी एक लक्षण का स्टडी जब करते हैं तो उसे कहते हैं एक संकर संकरण, मोनो हाइब्रिड क्रॉस। क्लियर? तो आप लिखेंगे वह संकरण, वह संकरण जिसमें, वह संकरण जिसमें, वह संकरण जिसमें एक लक्षण, एक लक्षण, एक ही लक्षण की, एक लक्षण की वंशागति, एक लक्षण की वंशागति का अध्ययन, अध्ययन एक, एक ही लक्षण की वंशागति का अध्ययन किया जाता है। क्लियर? तो ऐसे में उसे अपन क्या कहते हैं, किया जाता है उसे एक संकर संकरण कहते हैं। ठीक है, तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या होता है, एक ही लक्षण की अपन स्टडी करेंगे वंशानुगत। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए उदाहरण के लिए आप इसे ऐसे समझ सकते हैं कि अपने पास में पहली पीढ़ी जो है, फर्स्ट पीढ़ी, उसके अंदर फर्स्ट जनरेशन के अंदर अपन ने लंबाई की स्टडी करी कि भाई ये लंबे इसमें है। अब सेकंड पीढ़ी के अंदर भी अपन उसके लंबाई की बात करेंगे, उसकी थर्ड पीढ़ी में भी लंबाई की बात करेंगे। तो इस प्रकार से अपन क्या कर रहे हैं, उसके पीढ़ी दर पीढ़ी हमेशा ही किसका अध्ययन कर रहे हैं, केवल और केवल उसके लंबाई का। बाकी के जो लक्षण है उनका अध्ययन जब नहीं किया जाता है तो उसे कहा जाता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस, एक संकर संकरण। क्लियर, इसको लिख लीजिए। फिर मैं आपको द्विसंकर संकरण यानी कि डाई हाइब्रिड क्रॉस के बारे में बात करूंगा और आपका ट्राई जो होता है हाइब्रिड क्रॉस उसकी भी बात करेंगे, यानी त्रिसंकर संकरण की बात करेंगे अपन। ठीक है, जल्दी से इसको नोट डाउन कर लीजिए। चलिए तो अब लिखेंगे द्विसंकर संकरण के बारे में। किसकी बात करेंगे, द्विसंकर संकरण की बात करते हैं। तो अपने पास में कौन सा आ जाएगा नंबर अपना, कौन सी है टर्मिनोलॉजी, नाइन है ना। चलिए तो लिखेंगे नाइन टर्मिनोलॉजी के अंदर द्विसंकर संकरण, द्विसंकर संकरण यानी कि डाई हाइब्रिड क्रॉस। किसकी बात करेंगे, डाई हाइब्रिड क्रॉस की अपन बात करेंगे, द्विसंकर संकरण की। तो द्विसंकर संकरण का मतलब हो गया वह संकरण जिसमें दो लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अब तो नाम से पता चल गया होगा। तो अब जो है इसके अंदर द्विसंकर संकरण के अंदर मैं पूरा नहीं समझा रहा हूं, सीधे सीधे लिखवा रहा हूं। वह संकरण, ये डेफिनेशन पूरी इसलिए लिखे है क्योंकि ऐसा का ऐसा एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। तो वह संकरण जिसमें दो लक्षण, दो लक्षणों, दो लक्षणों की, दो लक्षणों की एक, दो लक्षणों की वंशागति, वंशागति का अध्ययन किया जाता है। वह संकरण जिसमें दो लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाता है, द्विसंकर संकरण, द्विसंकर संकरण कहलाता है।
कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट आप लिखेंगे नंबर टेन पर त्रिसंकर संकरण, त्रिसंकर संकरण। ठीक है, और त्रिसंकरण संकरण का मतलब क्या हो जाएगा? ट्राई हाइब्रिड क्रॉस। अब ऐसे ही आप चार, पांच, दस, पंद्रह जितने भी लक्षणों की बात करोगे उतना ही वो हाइब्रिड क्रॉस हो जाएगा। ठीक है, तीन लक्षणों की बात कर रहे हैं तो त्रिलक्षण त्रिसंकर संकरण हो जाएगा, चार होते हैं तो चार संकरण संकरण, ठीक है, पांच, छह, सात ऐसे लगा सकते हो। तो त्रिसंकर संकरण यानी कि जिसमें, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं, जिसमें तीन लक्षणों, तीन लक्षणों की वंशागति, तीन लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों को? तो त्रिसंकर संकरण यानी ट्राई हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या हो गया, जिसमें तीन लक्षणों का अध्ययन किया जाता है। अब मैं लास्ट तीन के बाद में अब चार, पांच, दस ऐसे बार बार सभी के लिए डेफिनेशन लिखवाऊं, उससे बढ़िया सीधा एक लिखवा रहा हूं पॉली हाइब्रिड क्रॉस की डेफिनेशन यानी बहुसंकर संकरण की बात करते हैं। तो बहुसंकर संकरण क्या होता है वो लिखेंगे। तो लिखेंगे बहु संकर संकरण, और बहुसंकर संकरण का मतलब क्या हो जाएगा, तो पॉली हाइब्रिड क्रॉस। किसकी बात करेंगे? पॉली हाइब्रिड क्रॉस की बात करते हैं। अब पॉली हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या हो जाएगा, तो पॉली हाइब्रिड क्रॉस का मतलब है वह संकरण जिसमें कई सारे यानी कि तीन से भी ज्यादा जब लक्षणों की बात की जाती है तो उसे बहुसंकर संकरण कहा जाता है। तो वह संकरण जिसमें कई लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाता हो, ठीक है। तो अब लिखेंगे वह संकरण, वह संकरण जिसमें, वह संकरण जिसमें कई लक्षणों की, कई का मतलब आप ये समझ गए ना, तीन से ज्यादा लक्षण, तो कई लक्षणों की वंशागति, कई लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अब सीधा सा आपके पास में समझ में आ गया होगा कि संकर संकरण हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या है, किसी भी लक्षणों की जो स्टडी है। ठीक है, अब बेसिकली क्या हो जाएगा, जैसे कि आ जाए कि एकल संकरण या फिर अपन जिसे क्या कह रहे हैं भाई अपना एक संकर संकरण, तो उसमें एक लक्षण की बात, दो संकर संकरण यानी दो लक्षण, त्रिसंकर संकरण यानी तीन लक्षण, और तीन से ज्यादा है तो फिर अपन सीधे सीधे कह देंगे बहुसंकर संकरण, पॉली हाइब्रिड क्रॉस। क्लियर, लिख लीजिए। फिर अपन बात करते हैं अपने परीक्षण संकरण के बारे में, यानी टेस्ट क्रॉस के बारे में कि टेस्ट क्रॉस क्या होता है। उसके अलावा संकर पूर्वज या फिर जिसे अपन जो है पश्चात संकरण यानी बैक क्रॉस भी कहा जाता है, उसके बारे में भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। रेसिप्रोकल क्रॉस भी होता है, एक पेरेंटल जनरेशन क्या होती है, इन सभी को टोटल जो है 15 से 20 अपने पास में टर्मिनोलॉजीज है जिनकी बात अपने को करनी है, जिन पर बेस्ड क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं। जैसे पहला जो जीन के बारे में बताया था, तो जीन के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन सीधा सीधा आ चुका है। जीन शब्द किसने दिया ये क्वेश्चन आ चुका है। एलील क्या है ये क्वेश्चन आ चुका है। ये सभी कौन से क्वेश्चन किस एग्जाम में कब आए थे और कितनी बार रिपीट हो चुके हैं, ये सभी चीजें आप लोगों के लिए तैयार हो रही है। बहुत ही शानदार एमसीक्यू पुस्तक भी, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था LDC एग्जाम के लिए हम बहुत ही शानदार गाइड तैयार करने वाले हैं, तो वो गाइड आप लोगों तक अब जो है पहुंच चुकी होगी, मार्केट के अंदर आ चुकी है, आप सभी लोग जाकर के परचेज कर सकते हैं। छवन प्रकाशन की है और पूरी की पूरी LDC की गाइड है, जिसके ऊपर आप नाम देख सकते हैं। गौरव सिंह गाणेराव सर का भी नाम होगा, मेरा नाम होगा, नीतू रस्तोगी मैम का नाम होगा, रोहित नामा सर का नाम होगा। आप ले करके उस पुस्तक को जो है फोटो भी जरूर शेयर करें, ठीक है। चलिए अब अपन बात करते हैं इसके बाद में आगे बहुसंकर संकरण के बाद आपका आता है परीक्षण संकरण यानी कि टेस्ट क्रॉस। किसकी बात करेंगे? टेस्ट क्रॉस की बात करते हैं। तो हेडिंग डालेंगे अब परीक्षण संकरण। चलिए अब जो भी हो तेरह नंबर डाल दो आप डायरेक्ट, ठीक है। परीक्षण संकर। अब परीक्षण संकरण का मतलब क्या हो जाएगा, तो इसमें क्या होगा, टेस्ट क्रॉस होगा, यानी अपन टेस्ट करने वाले हैं, क्रॉस करवा करवा कर, ठीक है। देखिए अब टेस्ट क्रॉस या संकर परीक्षण संकरण का मतलब क्या है, तो वह संकरण जिसके अंदर F1 पीढ़ी का संकरण अपन जो है अप्रभावी लक्षण प्रारूप वाले जनक के साथ में किया जाता है। क्या किया जाता है, तो इसके अंदर जो F1 पीढ़ी है उस F1 पीढ़ी का संकरण अपन करवाते हैं जो अप्रभावी लक्षण होते हैं उनके साथ में। समझ में आ गई बात। इसे अपन क्या कहते हैं, परीक्षण क्रॉस कहते हैं, यानी कि या फिर अपन जो है इसे परीक्षण संकर कहते हैं। इसमें अपन बेसिकली क्या कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं, है ना। जैसे आप टेस्ट पेपर देते हो ना, वैसे इसमें टेस्ट हो रहा है बेसिकली, और कुछ भी नहीं होता। तो आप लिखेंगे वह संकरण वह संकरण जिसमें, वह संकरण जिसमें क्या करेंगे आप, F1 पीढ़ी का, F1 पीढ़ी का संकरण किसके साथ में करवाएंगे, तो F1 पीढ़ी का संकरण अप्रभावी लक्षण, अप्रभावी लक्षण किसके साथ में करवाएंगे, अप्रभावी लक्षण प्ररूप वाले, अप्रभावी लक्षण प्ररूप वाले वाले जनक के साथ, किसके साथ में, इसका जो जनक होगा उसके साथ, जनक के साथ, जनक के साथ किया जाता है, जनक के साथ किया जाता है। ठीक है, किसके साथ में किया जाता है, जनक के साथ में किया जाता है। इसको अपन क्या कहेंगे, तो इसको अपन कहेंगे परीक्षण, परीक्षण संकरण कहते हैं। क्लियर, समझ में आ गई बात? टेस्ट क्रॉस का मतलब क्या होगा, अब इसमें तो याद ही रखना पड़ेगा, इसमें जो है आपने बस समझ लिया है अभी, बाकी ये सभी चीजें F1 पीढ़ी क्या है, F2 पीढ़ी क्या है, अप्रभावी लक्षण क्या होते हैं, वो डेफिनेशन के रूप में आप समझ रहे हो, लेकिन इन्हीं सभी चीजों का जो है अपन आगे अभी मेंडल के जो प्रयोग है उनके अंदर उदाहरणों के माध्यम से, एग्जाम्पल के माध्यम से और समझने वाले हैं कि कैसे कौन सा लक्षण प्रभावी हो जाता है और कैसे जो है फिर हम इसको समझ सकते हैं। इसमें उदाहरण अपन देखेंगे कि कैसे जो है क्रॉस करवाते हैं, संकरण कैसे करवाते हैं, क्या होता है, सभी चीजें आपके सामने भी आएगी। लेकिन तब तक आपको क्या करना होगा, इन सभी टर्मिनोलॉजीज को याद करना होगा, क्योंकि वहां फिर मैं यही बोलूंगा कि अब हमने परीक्षण संकरण करवाया, अब परीक्षण संकरण का मतलब क्या है वो ये समझ में आना चाहिए। ठीक है, चलो अब लिखेंगे नेक्स्ट, संकर पूर्वज, संकर पूर्वज या इसी को अपन क्या कहते हैं, पश्च संकरण कहते हैं। क्या कहते हैं, पश्च संकरण, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है बैक क्रॉस। और इसके अंदर थोड़ा सा इंग्लिश टर्मिनोलॉजी जरूर याद रखें, क्योंकि सीधे सीधे एग्जाम के अंदर कई बार इंग्लिश टर्मिनोलॉजी ही डायरेक्ट यूज की गई है। तो जब इंग्लिश टर्मिनोलॉजी आएगी तो आपको आती हुई चीजें भी आप गलत करके नहीं आए, इसलिए प्लीज इनको ध्यान में रखते हुए जाइएगा। ठीक है, तो इसमें क्या होता है बेसिकली, इसमें यह होगा कि जो F1 पीढ़ी है उसका संकरण।
जो दोनों जनक होते हैं उनमें से ही किसी एक के साथ में वापस करवा दिया जाता है। यानी आपने क्या करा, पहले दो पूर्वज लिए होंगे, उनसे एफ वन पीढ़ी बनाई, उस एफ वन पीढ़ी का वापस से क्रॉस करवा रहे हो उसी के पूर्वज किसी एक को उठा करके। समझ में आ गई बात? इसका मतलब ये हुआ कि देखो, आपके माता पिता या मेरे माता पिता या किसी भी ब्रह्मांड में किसी के भी माता पिता ले लीजिए, उन माता पिता के मिलने से एक बच्चा हुआ। अब उस बच्चे के जीन का और उसके माता या पिता में से किसी एक का जीन उठा करके क्रॉस करवाते हैं, इसे अपन क्या कह रहे हैं, बैक क्रॉस कहते हैं या पश्च संकरण कहते हैं या संकर पूर्वज कहते हैं। क्यों, इसमें क्या हो रहा है, अपने जो पूर्वज है उनके साथ में इसमें संकर किया जाता है। ठीक है, तो आप लिखेंगे वह संकरण जिसमें, नेक्स्ट डेफिनेशन, वह संकरण, वह हाइब्रिड, हाइब्रिड या फिर अपन हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं, वह संकरण जिसमें, हाँ एक केमिस्ट्री में भाई किसी ने पढ़ा होगा संकरण, तो वो संकरण और ये संकरण अलग अलग है। ठीक है, हाँ कंफ्यूज मत हो जाना कि अच्छा सर उसमें तो हाइब्रिडाइजेशन sp3 sp2 ये आ रहे थे, यहाँ पता नहीं कहाँ से एफ वन पीढ़ी, हाँ वो अलग अलग है तो अलग अलग ही आएंगे। ठीक है, वो केमिस्ट्री है, ये बायोलॉजी है। तो वह संकरण जिसमें क्या करेंगे, एफ वन पीढ़ी का संकरण दोनों जनकों में से, लिखो, जिसमें एफ वन पीढ़ी का, एफ वन पीढ़ी का संकरण दोनों, संकरण दोनों जनकों, जनक मतलब आपके जनरेटर जिन्होंने आपको जन्म दिया है, ठीक है, जनकों में से, जनकों में से किसी, जनकों में से किसी एक के साथ, एक के साथ, किसी एक के साथ किया जाता है, किया जाता है। समझ में आ गई बात, क्या किया जाता है, संकर किया जाता है और संकर पूर्वज संकरण कहलाता है। ऐसे को अपन क्या कहेंगे, संकर पूर्वज संकरण, संकर पूर्वज संकरण कहलाता है, यानी बैक क्रॉस कहलाता है, कहलाता है। क्लियर? तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग जो है संकर पूर्वज संकरण या बैक क्रॉस जो है उसको भी समझ गए होंगे, या जिसे अपन पश्च संकरण भी कहते हैं वो आपके समझ में आ गया होगा और आप लोग जो है इस चीज को नोट डाउन भी कर चुके होंगे। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज के लिए मैं यहीं तक रखूंगा क्लास को।
अब अगली क्लास के अंदर जो है मैं कोशिश करूंगा कि जितनी भी टर्मिनोलॉजी अब बची हुई है, देखो मुश्किल से पांच या छह बची होगी, तो अपन पांच छह जो टर्मिनोलॉजी बची होगी उनको जो है अगली क्लास के अंदर समाप्त कर देंगे। और ज्यादा लंबी क्लास मैं इसीलिए नहीं रखता हूं ताकि आप लोग जो है परेशान नहीं होए और आप लोग मुझे भी बताएं कि एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे से ज्यादा कोई बड़ी लंबी क्लासें जो है बच्चा नहीं देख सकता। तीस मिनट हाईएस्ट या पैंतीस मिनट तक क्लासें होनी चाहिए। साइंटिफिक वे तो यही कहता है। बाकी आप अपने जो है अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमारे लिए तो बड़ी बड़ी क्लासें आए, तो दोस्तों मैं भी नहीं लूंगा, क्योंकि ज्यादा देर तक हम भी जो है यहाँ पर एक दिन खड़े रह गए पांच घंटे मान लीजिए, फिर दूसरे दिन पैर दर्द होंगे या फिर हमारे आगे जाकर के भविष्य में कोई ना कोई समस्या होगी। उन समस्याओं से मैं अभी से ही बचना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे लॉन्ग टर्म तक पढ़ाना है। मुझे एक ही दिन में लॉन्ग टर्म नहीं पढ़ाना है, मुझे जीवन भर पढ़ाते रहना है। तो जीवन भर पढ़ाते रहने के लिए मजबूत रहना भी जरूरी है और आप लोगों को समझ में आना भी जरूरी है। जहां तक मेरी पूरी एनर्जी रहती है वहीं तक मैं पढ़ाता हूं। जब मुझे लगने लग जाता है कि अब जो है बच्चों के भी ऊपर से जा रहा होगा और मेरे भी ऊपर से जाने लगता है, तो मैं बंद कर देता हूँ। चलिए, love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास में। Bye bye, take care, please share with your friends.